आज के इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों के साथ बात करने वाला हूं कैरियर्स इन biotechnology. क्या आपको biotechnology के फील्ड में जाना चाहिए, क्या है इस फील्ड का प्रोज और क्या है कॉन्स, जानेंगे इस वीडियो में। इस वीडियो को पूरा एंड तक देखिएगा क्योंकि अभी काउंसलिंग का दौर चल रहा है, हर जगह सिर्फ और सिर्फ biotechnology के बारे में बात हो रहा है। बच्चे कंप्यूटर साइंस लेना चाह रहे हैं और उनको उतना अच्छा रैंक नहीं मिला है, तो उनको कहीं ना कहीं biotechnology कोर्स का सामना करना पड़ रहा है। और क्यों ज़्यादातर बच्चे इस कोर्स को इग्नोर कर दे रहे हैं, क्या वाकई में आपको भी ये कोर्स नहीं लेना चाहिए, जानेंगे इस वीडियो में। इस वीडियो का एक एक सेकेंड आपके लिए काफ़ी ज़्यादा जरूरी है। यदि आपको VLSI के बारे में भी जानना है तो मैंने वीडियो बना रखा है, आप जाकर के देखिए। आप लोगों का बहुत अच्छा प्यार मिला है, यही कारण है कि ये वीडियो भी मैं क्रिएट कर रहा हूँ, अदरवाइज मतलब मोटिवेशन नहीं मिलता। तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूर देखिएगा और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए यदि आपको biotechnology के बारे में जानना है तो। सबसे पहले बात करते हैं कि biotechnology है क्या। तो आप देख सकते हैं कि हर तरफ एग्रीकल्चर, आपका एनवायरनमेंट, आपका मेडिकल, हर तरफ रिवॉल्यूशन आ रहा है। आप देख सकते हैं कि नए नए तरीका का खेती हो रहा है, बच्चे मतलब biotechnology पढ़ पढ़ के ही ये नए तरीके डेवलप कर रहे हैं। इसके अलावा मेडिकल में बहुत सारे नए बदलाव आए हैं, रिवॉल्यूशन आया है, नए नए ड्रग्स आए हैं, नए नए दवाइयां बनी हैं, नए नए ड्रग्स इन the sense दवाई ही, और नए नए तरीके तौर तरीके बनाए गए हैं जिसके मदद से लोगों का इलाज हो रहा है, एनवायरनमेंट के बारे में लोग सोच पा रहे, समझ पा रहे हैं। तो ये biotechnology के कारण ही हुआ है। ठीक है, biotechnology में बेसिकली आपका लिविंग ऑर्गेनिज्म, बायोलॉजिकल प्रोसेस, ये सभी चीजें आती है। जो भी आप लिविंग थिंग्स देख रहे हैं उसमें जो कुछ भी चेंजेस आ रहा है, एनवायरनमेंट देख रहे हैं, जो कुछ भी बदलाव आ रहा है, वो सब कुछ biotechnology के अंतर्गत आता है। बेसिकली biotechnology इसी के बारे में होता है। बायो प्लस टेक्नोलॉजी यानी किस तरीका से बायो के फील्ड में टेक्नोलॉजी को यूटिलाइज किया जाए, ये भी हमें biotechnology बताता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए नए ड्रग्स बनाना और नए नए फसल उगाना, नए नए तरीके से खेती करना, ये सब biotechnology में ही आता है। biotechnology बेसिकली पूरे के पूरे ग्लोबल चेंजेस को एनालाइज करता है और जो भी देश दुनिया में हो रहा है यहाँ पर biotechnology में लोग पढ़ते हैं, इसके बारे में जानते हैं। biotechnology का यूज करके ही लोग ग्लोबल चेंजेस को फेस कर पाते हैं। टेक्नोलॉजी जो है वो एक नया मतलब बेसिकली इम्प्रूवमेंट लाया है लोगों के लाइफ में। आज biotechnology के कारण ही चीजें बहुत ज्यादा आसान हो गई है। जैसे फॉर एग्जांपल के लिए biotechnology का इंपॉर्टेंस आप इस बात से समझ सकते हैं। फॉर एग्जांपल के लिए एक्सरे, लोग जानते थे कि शरीर के अंदर का भाग हम लोग देख सकते हैं, ये हुआ आपका बायो। और किस तरीके से देख सकते हैं, यहां पर आ जाता है टेक। तो biotechnology जैसे एक्सरे बनाना, सीटीआर स्कैन करना, आज जो भी बायो में आप टेक्नोलॉजी का इवोल्यूशन देख रहे हैं, ये biotechnology के कारण ही हो पा रहा है और पूरी दुनिया में ये biotechnology लगातार बढ़ती ही जा रही है। अब सवाल ये उठता है कि क्या आपको biotechnology आप परस्यू क्यों करना चाहते हैं? सबसे पहले तो ये क्वेश्चन कीजिए। यदि आपको बायो में इंटरेस्ट है, यदि आपको मेडिकल फील्ड में इंटरेस्ट है, यदि आपको लोगों को बचाना पसंद है, मतलब इन the sense doctor बनना आपको अच्छा लगता है, लोगों के बीच में रहना आपको पसंद है, और आप चाहते हैं कि मैं कुछ नए नए चीजों को डेवलप करूं जिससे सोसाइटी का विकास हो, सोसाइटी आपको ब्लेसिंग्स दे, यदि आपको ये काम में बहुत ज्यादा इंटरेस्ट है, आपको रिसर्च में इंटरेस्ट है, तो जरूर से जरूर आप biotechnology के फील्ड में जाइए। अब सवाल ये उठता है कि आप biotechnology के फील्ड में जा कैसे सकते हैं? बहुत ज्यादा आसान है। पीसीएम वाले भी biotechnology में जा सकते हैं, पीसीबी वाले तो जा ही सकते हैं। यदि आपने पीसीएम लिया है तो बेसिकली जेईई मेंस या फिर कोई भी एंट्रेंस एग्जाम दीजिए और फिर उसके बाद आपको क्या करना है, काउंसलिंग में बैठना है। काउंसलिंग में आपको देश के टॉप कॉलेजेस आपके रैंक के अनुसार मिलेंगे जहां biotechnology दे सकते हैं, एग्जाम्स क्लियर कर सकते हैं। और बायोटेक में करियर बनाना मैं आपको बता दूं बहुत ज्यादा आसान है। इन the sense बहुत लोग चाहते कि मैं बायोटेक में जाऊं, तो उनके लिए गुड न्यूज है, बहुत ज्यादा आसान है ये इसमें करियर बनाना। बेसिकली आप कह सकते हो 2-2 लाख रैंक वाले को भी अच्छी एनआईटी में, बहुत देश के टॉप एनआईटीज कॉलेज में आपको बायोटेक का ब्रांच मिल जाता है और बहुत हाई रैंक में भी आपको आईआईटीज में बायोटेक का ब्रांच मिलता है और इसमें आप अपना करियर बना सकते हैं। इसमें करियर बनाना बहुत ज्यादा आसान है, मैंने पहले ही बताया। आपको 12 पीसीएम या पीसीबी से पास आउट होना जरूरी है। उसके बाद आपको कोई भी एंट्रेंस एग्जाम देना है और एक अच्छा कॉलेज पाना है जहां पर आप बायोटेक का पढ़ाई कर सकते हैं। बायोटेक का पढ़ाई कर लेने के बाद का करियर के बारे में यदि बात करें तो आपको बेसिकली मेडिकल फील्ड में, एम्स में, रिसर्च इंस्टीट्यूट में, जो भी मेडिकल से जुड़ा कॉलेजेस है वहां पर आपको जॉब लग सकता है। वहां पर आपको शुरू में ट्रेनिंग दी जाएगी, फिर उसके बाद आपको जॉब पर रखा जाएगा। अब सवाल ये उठता है कि biotechnology का स्कोप कितना है, तो स्कोप तो बहुत ज्यादा लाजवाब स्कोप है। इंडिया में नहीं बल्कि बायोटेक इंजीनियर्स का पूरे वर्ल्ड में भारी से भारी डिमांड है, क्योंकि सारे देश के लोग चाहते हैं कि बायोलॉजी में जितना ज्यादा हो सके टेक्नोलॉजी का यूज हो सके, ताकि लोगों के लाइफ ज्यादा आसान हो सके, जो कि मृत्यु का रेट है उसको बेसिकली मतलब डाउन किया जा सके। और ये चीज biotechnology के कारण ही हो सकता है। और पूरे के पूरे इंडिया में, पूरे के पूरे विश्व में bio informatics, biogenetics, bio research scientist, ये सारी चीजों का काफी ज्यादा बोलबाला है और आपको भी इस फील्ड में नौकरी लग सकती है। अब सवाल ये उठता है कि क्या सैलरी बहुत ज्यादा होता है? तो मैं आपको एक बात पूरा क्लियर कट बता दूं कि biotechnology में आपको उस लेवल का सैलरी बिल्कुल नहीं मिलेगा जिस तरीका से आप सोच रहे हैं। आप सोच रहे हैं कि मुझे 10 लाख 12 लाख पर एनम का सैलरी मिलेगा, not possible, ऐसा बिल्कुल भी पॉसिबल नहीं। इसका एवरेज सैलरी 2 लाख रुपए पर एनम या 3 लाख रुपए पर एनम है। ये बात आपको मान करके चलना हो। यदि आपको पैसा से प्यार है, यदि आप चाहते हैं कि मैं पैसा बहुत कमाऊंगा, तो यहां पर थोड़ा बहुत मुश्किल है। अब सवाल ये उठता है कि biotechnology के पास इतना ही पैसा होता है? नहीं, अब आप अपने तरीके से अलग अलग पैसे कमा सकते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए इंटरनेट पर आप वर्चुअल असिस्टेंट बन सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल के लिए आज बहुत लोग परेशान हैं, जैसे फॉर एग्जाम्पल के लिए यदि उनका किडनी में स्टोन हो जाता है, गॉल ब्लैडर में स्टोन हो जाता है, दवाई के बारे में वो नहीं जानते हैं कुछ भी, तो फिर आप उन एक असिस्टेंट बन सकते हैं। जैसे आप अपना कुछ चार्ज रख लीजिए 500, 600, 700 पर घंटे के हिसाब से, और आप उनको गाइड देना शुरू कर दीजिए। लिटरली बता रहा हूं, लोग काफी पैसा कमा रहे हैं, लोग अपने सैलरी से ज्यादा पैसे कमा ले रहे हैं, 10 लाख, 12 लाख, 15 लाख रुपया महीना कमा ले रहे हैं, ऐसा समझिए। तो bio informatics, bio genetics, bio research scientist, ये सब में हालांकि आपको सैलरी कम मिलती है, लेकिन आप अपने टैलेंट का यूज इंटरनेट पर करके लोगों को सर्विस प्रोवाइड करके काफी पैसे कमा सकते हैं। अब सवाल ये उठता है कि biotechnology के लिए बेस्ट कॉलेजेस कौन सा, जहां प्लेसमेंट सबसे अच्छा होता है, जहां का पढ़ाई इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत ज्यादा अच्छा होता है। तो सबसे पहले तो मैं आपको बताऊं कि यदि आपको बेस्ट कॉलेज चाहिए तो आपको जेईई मेंस से गुजरना होगा, क्योंकि जेईई मेंस की काउंसलिंग में ही आपको बेस्ट कॉलेज मिलने की प्रोबेबिलिटी है। अब क्योंकि 2-2, 3-3 लाख रैंक में भी आपको बहुत अच्छा कॉलेज मिल जाता है, तो इसका मतलब ये नहीं कि आपको सिर्फ इंजीनियरिंग के परीक्षा में जाकर के बैठ जाना है। आपको बहुत अच्छा तैयारी करना है, बहुत अच्छा तैयारी करने के बाद अच्छा से अच्छा रैंक लाना है, ताकि आप बायोटेक में ही इंटरेस्ट रखते हैं तो फिर आपको अच्छा से अच्छा जॉब मिल सके, अच्छा से अच्छा कॉलेज मिल सके, ठीक है। क्योंकि जितना रैंक कम रहेगा आपको अच्छे यूनिवर्सिटीज, अच्छे कॉलेजेस मिलने की प्रोबेबिलिटी उतनी ज्यादा होगी। अब सवाल ये उठता है कि क्या आपको बायोटेक में जाना चाहिए? तो देखिए, अब जरा ऐसा समझिए, किसान यदि खेती नहीं करेंगे तो हम लोग कैसे खाएंगे? तो उसी तरीके से यदि बायोटेक में रिसर्च नहीं होंगे, बायोटेक में नए नए डॉक्टर्स नहीं आएंगे, तो फिर किस तरीके से नए रिसर्च हो पाएंगे, किस तरीके से नई चीजों का डेवलप हो पाएगा? तो किसी को ना किसी को तो इस फील्ड में जाना ही चाहिए, तो क्यों ना वो आप हो। तो इसीलिए यदि आपका इंटरेस्ट है, इंटरेस्ट नहीं है तो मैं ये बिल्कुल भी नहीं कहूंगा कि आप बायोटेक के फील्ड में जाइए, क्योंकि इंटरेस्ट इंटरेस्टेड स्टूडेंट हैं इस फील्ड को अच्छा से काम कर सकते हैं। तो उम्मीद है आपको बायोटेक के बारे में सब कुछ पता चला होगा। यदि रोड मैप आपको क्लियर नहीं है तो नीचे कमेंट कीजिए, इसके बारे में मैं आपको जरूर सब कुछ डिटेल्ड वीडियो बनाऊंगा। आज के लिए बस इतना ही। यदि ये वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा, इसे तमाम दोस्तों से शेयर कीजिएगा। Thanks for watching this video.